तो भाई ये आसिप भाईया है लक्षमी नहीं है पर फिर भी अपने आसिप भाईया की पावर देखो से ला कि आसिप भाईया ने ऐसे किया और ये बंदा ठपा खा कर बाहर गया है अच्छा भाई वैसे लख्ष्मी की बूट आसीबईया के अंदर आ जाता है वो तो सही है, अम लख्ष्मी जया से दिखने के लिए अपने असीबईया को यह संत्रे लगाना जरूरी थे करह बाभा जब लक्षमी स्टिर्शूट को ये बुके मारने लगती है, तो ये तो रास्ते में ही तूट गया और नीचे वाला पीस तो वहीं का वही रह गया है जब इस वीडियो में आप प्रूफ करें हो कि आप में भी है फिल्मिसिंस वाला कीड़ा, खेर इस पिक्चर में से मिस्टेक निकाल के दिखाओ फिर मानूंगा, थोड़ी होरर मिस्टेक है, आप में डर्ना जाना, खेर नहीं दिखी तो मैं वीडियो के एंड पर बताऊंगा सो वीडियो एंड तक जरूर देखना, सो लेस्ट गो, इस सीन में इस रास्ते से गुजरने वाली यांटी को पता है कि इस जगा को नहीं देखना, पर ये घार एकदम इस जगा के साथ है, पर जब इस बंदी का दुबट्टा उड के उदर गिरता है, तो भागी भागी जा यहां यह डोंगी बाबा ऐसे पानी फैंकता है, तो साथ वली दिवार पर मैं चुडेल हूं लिखा जाता है, पर जब कैमरा उसे टाइम पीछे से दिखाता है, तो इस बंदी के आजू-बाजू तो कोई दिवार ही नहीं है भाई, और जिस दिवार की तरफ ये इस दिवार पर गिर गया, वा भाई, और पिर आसिव भाईया आकर इस बाबे की खोलने लगते हैं, आमीन पॉल खोलने लगते हैं, तो कहते हैं, अब यार यहां कौन सा लोटा डून रहे हैं, यह भी उस लोटे से पानी फैंकते हैं, तो इनका पानी भी उसी दिवार पर एतनी दूर जाकर गिरता है इस सिन में जब ऍश्फ भाईया स्टम्स निकार रहे हैं तो इतनी थेस बारिश चुनू हो जती है अब यह रितनी थेस बारिश में तो बंदे के चट्डी तक गिली हो जती है पर जैसे घर पहुंचते हैं, तो यह दो चकाचक सूखे होते हैं, दूबारा जाजू, हाँ यार, I know कि इत्तु सी शेटगिली हुई हुई है, पर भाई बारिज देखो कितनी तेज हो रही थी, और उससे भी बस इत्तु सी शेटगिली हुई, भाई लोग इस घर का बिल लगता ह कुछ ज्यादा ही आगया है, जो या अंटी को इतनी राग को किसी की रोने की वास आ रही है, पर उसे या अंधेरे में डूड़ी जा रही है, तामने भूत आ गया है, फिर भी लाइटे ओननी कीम वो तो सही है, पर जब ये इस घोड़े को रोकती है, और ये फिर से हिलने लग जाता है, तो ये डर कर भाग जाती है, और अपने बंदे को ठाकर ले जाती है, और मज़े की बात, ये दोनों अभी भी अंधेरे में भूत को देखने आ गए है, अब यार आप तो लाइटे ओन करके ढूंड लो, भाई लोग बहुत लोगों ने मुझे ओनलीन पैसे क और अब वो दूसरों को भी सिखा रहे हैं, वैल उसके चैनल पर आखो पादा चलेगा कि किसी भी स्टार्टप के अपिडल के साथ ओनलाइन पैसे कैसे कमाएं, so link in the description, so DJ Trader के चैनल को सब्सक्राइब करो, और ओनलाइन इंकम शुरू करो, और हाँ, उनके पास एक ट्रेड और अगर वो घूमा, तो 30% कन्फर्म होजेगा कि घर में बूत है, और वो नारियाल जब ये रखते हैं, तो वो घूमने लग जाता है, अब यार यही देखकर बंदे की फट के हाथ में आ जाए, पैंट, पैंट, उसके बाद भी ये दोनों थोड़ा और कन्फर्म करने के ये दूसरी और तीसरी ट्रिक भी ड्राइ करने लगए, हूँ बाई इस सीन में बाउजी ने लेमन ग्रास टी मांगी है तो आसिफ बाईया बाहर उसी गंदे प्लांट से लेमन ग्रास उतार कर टी बनाने लग गया जिस पर ये कुछ दिर पहले डायन का खून साफ का रहे थे उपर से इस ग्रास को वोश भी नि किया ड्रैक्टी डाल दिया फिल्में से साथ फिल्में अब फिर रात को कोई हस रहा है तो ये आंटी फिर अकेली उट कर चली गई उपर से अभी भी लाइट से लाकर नहीं जा रहेंगे वागई ने मद अब अब हप तो कंफरम होई गया है ना कि घर में भूत है तो मेरे जासा बंदा तो कमरे को लूदा गुए है और स्लिपर्स भी पैने होई है ये उड़ कर आ अरहे हैं तब भी पैने हुए है बद जैसे ये उड़कर आ जाते हैं तो इनके पाओं पर लगी हल्दी और वोग जाते हैं और हाँ इनके वो जाते हैं पुरे डाइनिंग रूम में कहीं भी पड़े जो ही जा रहे हैं इसीन में अक्षे पाजी ने इस बंदे को मुक्का मा रहा है तो वह उड़के इस टेबल पर गिरता है पर टेबल देखो सरा ऐसा लग रहा है जैसे कोई कपड़े की शीट पड़ी हुई है पर लकडी कहीं से भी नहीं लग रही अच्छा इस एंगल से अपर के अंगल से दिखा रहा है तो थर्मा कोल का टुकडा उड़ता नजर आ रहा है इस सीन में आसी भाईया को पीर बाबा के पास लेकर आया भूत निकल आने के लिए उसकी बेटी की फोटीज दिखा रहा है और लगता है इस बूट ने भी दो तीन कैमरा में हायर की हु तो स्टोरी में जब लक्षमी स्थिर्खुट को ये बुके मारने लगती है तो ये तो रास्ते में ही तूट गया और डीजे वाला पीस तो वहीं का वही रह गया है और अब इस थिर्खुट को ठाक के पटका है तो वो तो अभी इस शीशे के साथ इत दूसा भी टच नहीं तो बाहर रोशनी हो रही है और उसी टेंट अब आसिव भाईया ये तवीज उतारते हैं और लक्षमी की आत्मा वापस आ रही होती है तो बाहर अंधेरा हो रहा है अच्छा भई वैसे लक्षमी का भूत आसिव भाया के अंदर आ जाता है वो तो सही है और भई आप लक्षमी के पास फ्री में ही है लाग इसने पैल लगाया तो ये चिरकुड बसम हो गया फिर अपनी लक्षमी एक्समैन की वॉल्वरीन भी बन गई और फिर फ्लैश की तरह तेज भी भागने लग गई वातलब बेसिकली लक्षमी अवेंजर्स को लीड कर सकती है इसली ये ब अंदा ठपा खाकर बाहर गया और अब आसिव भाईया की जंप देखो जरा इतनी दूर से यहां तक एक जंप में आगए वावई एन रिपीड अब ये सिंपल आसिव भाईया ही है लक्षमी का बूत अब बाया है इनमें और लास में ये कपड़े चेंज होने वाली लोजि ट्राइक करो फिर से देखने की दिखा नहीं नहीं दिखा ये वाली गुडिया अक्चुली में गुडिया नहीं बलके बुडिया है जिसके पहले हमने बोड़ी तरीफ की पर बाद में उनके अंदर एटिटीउड आ गया था खेर आज कल अबस इतना है वीडियो अच्छी अगे तो वीडियो को शेर ज़रूर करो यार शेर करो शेर करो और फिल मेस्टो सबस्क्राइब करके बल आइकन दवाना तो बिलकुल ना भूला क्यूंकि फिल मेस्टो सब्सक्राइब कर डाला तो लाइव जीनको लाला